दोस्तों, जिस तरह से टाटा प्रोग्रेस कर रहा है, हो सकता है कि आने वाले समय में हमें ऑटोमोबाइल सेक्टर हो या फिर इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर हो, इन सभी के मामले में किसी भी देश पर निर्भर ना रहना पड़े। जी हाँ दोस्तों, टाटा ने ऑटोमोबाइल सेक्टर में जिस तरह से काम किया है, आज पूरी दुनिया में टाटा के व्हीकल्स का बोलबाला है। पूरी दुनिया में टाटा के व्हीकल्स को बेस्ट व्हीकल्स माना जाता है। इसके बाद टाटा एक और सेक्टर में उतरने की सोच रहा है, जिसके बाद भारत की तस्वीर पूरी तरह से बदलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, पूरी खबर क्या है जानते हैं इस वीडियो में, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए। खबर यह है कि इस साल टाटा ग्रुप 510 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट करके एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट सेटअप करने वाला है, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक चिप्स की मैन्युफैक्चरिंग की जाएगी। बताया जा रहा है कि इस प्रोजेक्ट के लिए टाटा ताइवान की दो बड़ी दिग्गज कंपनियों के साथ पार्टनरशिप करने की सोच रहा है। यही नहीं बल्कि इस प्रोजेक्ट के लिए लैंड एक्विजिशन का काम भी पूरा कर लिया गया है और इस साल के लास्ट में इस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को सेटअप कर लिया जाएगा। दोस्तों, टाटा ने इलेक्ट्रॉनिक चिप्स की मैन्युफैक्चरिंग के लिए जिन दो दिग्गज कंपनियों के साथ हाथ मिलाया है, उन कंपनियों का नाम है PSMC, that means power chip semiconductor manufacturing corporation, और दूसरी कंपनी है यूएमसी। ये दोनों कंपनियां सेमीकंडक्टर चिप्स मैन्युफैक्चरिंग में महारत हासिल कर चुके हैं और अलग-अलग ब्रांड्स के लिए सेमीकंडक्टर चिप्स मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। दोस्तों, सेमीकंडक्टर चिप्स एक ऐसी चीज़ है जो कि लगभग हर इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स में यूज़ किए जाते हैं, चाहे वो आपका मोबाइल हो, डिजिटल वॉच हो, वॉशिंग मशीन हो, माइक्रोवेव ओवन हो या फिर कोई भी छोटी से छोटी इलेक्ट्रॉनिक चीज़, सभी में कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉनिक चिप्स को यूज़ किया जाता है। इनकी डिमांड इतनी ज़्यादा है कि जो देश इनका मास प्रोडक्शन कर रहे हैं वो आज वर्ल्ड लीडर बन चुके हैं इनकी मैन्युफैक्चरिंग में और मोटी कमाई छाप रहे हैं। भारत का इन सेमीकंडक्टर चिप्स को मैन्युफैक्चरिंग करने का उद्देश्य है इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर में आत्मनिर्भरता हासिल करना। बताया जा रहा है यहाँ पर 65 नैनोमीटर, 48 नैनोमीटर, 28 नैनोमीटर के लिए इलेक्ट्रॉनिक चिप्स मैन्युफैक्चर की जाएगी, जो कि यूज होगी graphic unit, electronic devices and IoT devices में। इस यूनिट से एक साल में करीब पच्चीस हज़ार वेयर पार्ट्स का मैन्युफैक्चरिंग होगा और इसी के साथ इंडियन सेमीकंडक्टर मिशन के तहत इनको 50% तक की सब्सिडी दी जाएगी एंड स्टेट वाइज भी यहाँ पर थोड़ी बहुत सब्सिडी मिलेगी, मतलब 25% तक, मतलब कि 75% यहाँ पर इनको सब्सिडी मिलने वाली है। जिसके बाद सेमीकंडक्टर चिप्स में जो कॉस्ट होगी वो काफ़ी कम आएगी और यहाँ पर इनकी जो मार्केट कॉस्ट है वो भी काफ़ी कम होगी। सो ये काफ़ी बड़ा कदम होगा भारत का इंडिपेंडेंट कंट्री बनने के मिशन में। सो इसके बारे में आपकी क्या राय है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सो हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।